हेलो स्टूडेंट, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी मॉनिटर में स्वागत है। आज हम class 6 के प्रश्नावली एक पॉइंट एक के क्वेश्चन नंबर दो को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दो नंबर क्वेश्चन है, सही स्थानों पर अल्प विराम लगाते हुए संख्याओं को लिखिए। मतलब सही स्थान पर अल्प विराम लगाते हुए संख्याओं को लिखना है। इन शब्दों में संख्या लिखा हुआ है, इसको हमको अंकों में लिखना है और उसमें अल्प विराम, उसमें कॉमा लगाना है। तो ये नंबर क्वेश्चन है तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात। तो हम इसको किस तरह लिखेंगे, तिहत्तर तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात। तो सबसे पहले हम तीन सौ सात को लिख देते हैं। उसके बाद कितना है, पचहत्तर हजार। तो उसके बाद हम पचहत्तर हजार को लिख दिए। उसके बाद कितना है, तिहत्तर लाख। उसके बाद हम तिहत्तर लाख को लिख दिए। तो हो गया ये तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात। अब अब इसमें हम कॉमा लगाएंगे। तो इकाई दहाई सैकड़ा सौ के बाद भारतीय पद्धति के अनुसार कॉमा लगता है। ये हजार को रिप्रेजेंट करता है, एक कॉमा यहाँ लगेगा। उसके बाद इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, दस हजार के बाद एक कॉमा लगेगा, ये लाख को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये हो गया तिहत्तर लाख पचहत्तर हजार तीन सौ सात। बी नंबर क्वेश्चन है नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस, इसको हमको लिखना है। तो सबसे पहले हम इकतालीस को लिख देते हैं, इकतालीस को लिख दिए। उसके बाद फिर हमको क्या लिखना है, पाँच लाख, पाँच लाख बनाना है। तो इकाई दहाई, उसके बाद फिर यहाँ पे कुछ नहीं तो जीरो होगा, इकाई दहाई सैकड़ा, उसके बाद फिर हजार, उसके बाद फिर दस हजार, उसके बाद फिर लाख, लाख होगा। तो यहाँ पे क्या है, पाँच लाख, इसलिए यहाँ पे पाँच लाख होगा। उसके बाद फिर कितना है, नौ करोड़। तो पाँच लाख पाँच लाख हो रहा है, लाख के बाद क्या आएगा, दस लाख। तो यहाँ दस लाख में कुछ नहीं है तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। उसके बाद फिर क्या होगा, दस लाख के बाद करोड़, और करोड़ में क्या है यहाँ पे नौ करोड़, तो यहाँ पे नौ करोड़ हो जाएगा। तब इसमें हम कोमा लगाएंगे, तो इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कोमा लगेगा और ये हजार को रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, दस हजार के बाद एक कोमा लगेगा। उसके बाद फिर लाख दस लाख, दस लाख के बाद फिर एक कोमा लगेगा और ये करोड़ को रिप्रेजेंट करेगा। तो इसको हम किस तरह पढ़ेंगे, नौ करोड़ पाँच लाख इकतालीस। फिर सी नंबर क्वेश्चन है सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो। तो सबसे पहले हम तीन सौ दो को लिख लेते हैं, तीन सौ दो। उसके बाद कितना है इक्कीस हजार, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, इक्कीस हजार। उसके बाद फिर कितना है बावन लाख, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, तो यहाँ बावन लाख दस है तो बावन लाख लिख दिए। उसके बाद फिर कितना है सात करोड़, तो ये दस लाख यहाँ पे हो गया, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, दस लाख के बाद कितना आएगा करोड़ है, कितना करोड़ है सात करोड़, तो यहाँ पे इसको हम सात करोड़ लिखे। तो अब इसको हम कोमा लगाना इसमें भारतीय पद्धति के अनुसार, तो इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कोमा लग जाएगा। उसके बाद फिर इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, दस हजार के बाद एक कोमा और ये लाख को रिप्रेजेंट करेगा। उसके बाद लाख दस लाख, दस लाख के बाद एक कोमा, तो ये करोड़ को रिप्रेजेंट करेगा। तो इसको हम किस तरह पढ़ेंगे स्टूडेंट, सात करोड़ बावन लाख इक्कीस हजार तीन सौ दो। उसके बाद स्टूडेंट डी नंबर क्वेश्चन है अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस हजार दो सौ दो। इस बार यहाँ पे क्या है अट्ठावन मिलियन, इस बार मिलियन में है। मिलियन एक मिलियन बराबर कितना लाख होता है, एक मिलियन बराबर दस लाख होता है। तो इसको हम किस तरह लिखेंगे, यहाँ पे कितना है दो सौ दो, तो सबसे पहले हम दो सौ दो लिख दिए हैं। उसके बाद कितना है चार सौ तेईस हजार, तो इसके बाद हम चार सौ तेईस हजार लिख दिए। उसके बाद कितना है अट्ठावन मिलियन, तो उसके बाद हम अट्ठावन मिलियन लिख दिए। तो इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लगेगा। यहाँ पे मिलियन है, मिलियन में सैकड़ा के बाद एक कॉमा लगता है। और उसके बाद फिर जब मिलियन आएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, दस लाख मतलब मिलियन, तो मिलियन पे के बाद एक कॉमा लगेगा। यहाँ पे एक बार यहाँ पे सौ के बाद एक कॉमा लगेगा, उसके बाद फिर जब यहाँ पे मिलियन आएगा तो एक कॉमा लगेगा। तो इसको किस तरह पढ़ेंगे, अट्ठावन मिलियन चार सौ तेईस हजार दो सौ दो। उसके बाद फिर ई नंबर क्वेश्चन है स्टूडेंट, तेईस लाख तीस हजार दस, तेईस लाख तीस हजार दस। तो सबसे पहले हम दस लिख लेते हैं, दस लिख लिए। उसके बाद फिर हमको क्या लिखना है, तीस हजार, तो इकाई दहाई सैकड़ा, उसके बाद हजार, यहाँ पे कितना है तीस हजार, तो इसलिए यहाँ पे तीस हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, तो यहाँ पे तीस हजार दस हो गया। उसके बाद हमको तेईस लाख लिखना है, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, दस हजार के बाद लाख, लाख, उसके बाद तो यहाँ पे लाख दिया हुआ है तेईस लाख, तो इसको हम यहाँ इस तरह लिख लेंगे तेईस लाख, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, तो तेईस लाख तीस हजार दस हो गया। अब इसमें हम कोमा लगाएंगे, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कोमा लगेगा, उसके बाद हजार दस हजार, दस हजार के बाद एक कोमा लगेगा। तो इसको किस तरह पढ़ेंगे, तेईस लाख तीस हजार दस। स्टूडेंट अब हम तीन नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है, उपयुक्त स्थानों पर अल्प विराम लगाइए और संख्या नामों को भारतीय संख्यांकन पद्धति में लिखिए। इसको सबसे पहले इसमें कॉमा लगाना है, उसके बाद फिर इसको भारतीय पद्धति के अनुसार इसको लिखना है। तो चलिए इसमें सबसे पहले हम कॉमा लगाते हैं भारतीय पद्धति के अनुसार। यहाँ पे कितना है, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लगेगा यहाँ पे, उसके बाद सैकड़ा के बाद हजार, उसके बाद दस हजार, दस हजार के बाद एक कॉमा लगेगा, उसके बाद लाख दस लाख, दस लाख के बाद एक कॉमा लगेगा। तो इसको किस तरह पढ़ेंगे हम, आठ करोड़ पचहत्तर लाख पंचानवे हजार सात सौ बासठ। तब इसको हम लिखना है शब्दों में, आठ करोड़ पचहत्तर लाख पंचानवे हजार सात सौ बासठ, आठ करोड़ पचहत्तर लाख पंचानवे हजार सात सौ बासठ। अब हम बी नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे स्टूडेंट। तो यहाँ पे सबसे पहले कॉमा लगाएंगे, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लग जाएगा यहाँ पर। उसके बाद हजार, दस हजार, दस हजार के बाद एक कॉमा यहाँ पे लग जाएगा। तब इसको हम तो स्टूडेंट अब इसको हम शब्दों में लिखेंगे। तो किस तरह लिखेंगे, पचासी लाख छियालीस हजार दो सौ तिरासी, पचासी लाख छियालीस हजार दो सौ तिरासी, पचासी लाख छियालीस हजार दो सौ तिरासी। अब स्टूडेंट हम सी नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे कॉमा लगाएंगे, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लग जाएगा, उसके बाद हजार, उसके बाद दस हजार, दस हजार के बाद एक कॉमा लग जाएगा, उसके बाद लाख, दस लाख, दस लाख के बाद एक कॉमा लग जाएगा। इसको हम किस तरह पढ़ेंगे, नौ करोड़ निन्यानवे लाख छियालीस, नौ करोड़ निन्यानवे लाख छियालीस। अब इसको हम अंकों में लिखेंगे, नौ करोड़ निन्यानवे लाख छियालीस।
स्टूडेंट अब हम डी नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इसको सबसे पहले कॉमा लगाएंगे यहाँ पर, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लग जाएगा, उसके बाद हजार, दस हजार, दस हजार के बाद एक कॉमा लग जाएगा, उसके बाद लाख, दस लाख, दस लाख के बाद एक कॉमा लग जाएगा। तो अब इसको हम अंकों में लिखेंगे। नौ करोड़ चौरासी लाख बत्तीस हजार सात सौ एक, नौ करोड़ चौरासी लाख बत्तीस हजार सात सौ एक, नौ करोड़ चौरासी लाख बत्तीस हजार सात सौ एक। स्टूडेंट अब हम चार नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चार नंबर क्वेश्चन है, उपयुक्त स्थानों पर अल्प विराम लगाइए और संख्या नामों को अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में लिखिए। मतलब उपयुक्त स्थान पर कॉमा लगाना है और इसको इस बार अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति में लिखना है। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें कॉमा लगा लेते हैं। जैसे है seven eight nine two one zero nine two. तो इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लगेगा, उसके बाद हजार, दस हजार, लाख, लाख के बाद एक कॉमा लगेगा। स्टूडेंट इसको अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में हम तीन संख्या तीन अंकों के बाद कॉमा लगाते हैं। मतलब इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लगेगा, उसके बाद हजार, दस हजार, उसके बाद लाख, लाख के बाद एक कॉमा लगेगा। और दस लाख जब होता है तो इसको हम मिलियन इसमें बोलते हैं। इसको किस तरह पढ़ेंगे, अठहत्तर मिलियन नौ सौ इक्कीस हजार बयानवे। इसको किस तरह हम लिखेंगे स्टूडेंट, अठहत्तर मिलियन नौ सौ इक्कीस हजार बानवे।
उसके बाद बी नंबर क्वेश्चन है। सबसे पहले इसमें कॉमा लगा लेते हैं स्टूडेंट, इकाई दहाई सैकड़ा, एक कॉमा यहाँ पे लग जाएगा तीन संख्या। उसके बाद फिर आपको तीन संख्या के बाद ही कॉमा लगेगा, यहाँ पे तीन अंक के बाद ही कॉमा लगेगा। उसके बाद इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, इस टाइप का कॉमा लगेगा। ये अंतर्राष्ट्रीय पद्धति के अनुसार कॉमा लग रहा है, भारतीय पद्धति के अनुसार अलग कॉमा लगता है। तो इसको हम किस तरह लिखेंगे, सात मिलियन चार सौ बावन हजार और च और दो सौ तिरासी, सात मिलियन चार सौ बावन हजार दो सौ तिरासी, मतलब सात मिलियन चार सौ बावन हजार दो सौ तिरासी, इस तरह इसको पढ़ेंगे। अब स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सी को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले इसमें कॉमा लगा देते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के बाद एक कॉमा लगेगा, उसके बाद डायरेक्ट आपको तीन अंक के बाद एक कॉमा लगा देना है। तो इसको हम किस तरह लिखेंगे, निन्यानवे मिलियन नौ सौ पचासी हजार एक सौ दो। तो इसको हम लिख रहे हैं नि निन्यानवे मिलियन, तो इसको किस तरह पढ़ेंगे स्टूडेंट, निन्यानवे मिलियन नौ सौ पचासी हजार एक सौ दो। उसी तरह हम डी नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं स्टूडेंट। डी नंबर क्वेश्चन क्या है, इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले कोमा लगाते हैं, इसमें इकाई, दहाई, सैकड़ा। तो यहाँ पे सैकड़ा के बाद कोमा लग जाएगा, उसके बाद हजार, दस हजार, लाख, उसके बाद यहाँ पे तीन संख्या के बाद कोमा लग जाएगा। तो इसको किस तरह पढ़ेंगे स्टूडेंट? अड़तालीस मिलियन उनचास हजार आठ सौ इकतीस, अड़तालीस मिलियन उनचास हजार आठ सौ इकतीस। तो इसको किस तरह पढ़ेंगे स्टूडेंट? अड़तालीस मिलियन उनचास हजार आठ सौ इकतीस। तो ये अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में इस तरह लिखा जाता है। स्टूडेंट आज हम exercise one point one student आज हम एक्सरसाइज वन पॉइंट वन के चारों क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज वन पॉइंट टू को सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे एक गुजारिश है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी मॉनिटर को Subscribe कर लें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जहां तक पॉसिबल होगा। और वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को Like कर दें और अगर कोई भी चीज़ समझ में नहीं आया हो तो कमेंट करके बताएं, ज़रूर हम उसका रिप्लाई देंगे।